नमस्कार दोस्तों, OCR Network में आपका स्वागत है, एक शेर है, कहां तो तैथा, चरागा, हर एक दर के लिए, और कहां मायसर नहीं पूरे शेहर के लिए, और ये जो चराग की बात है, ये इसको आप चोड़ करके देखिए, उन 26-28 दलों के उन लंबे चोड़े दावों के साथ, जब उन्होंने कहा था कि कम से कम 400 सीटों पर हम लोग भारतिय जनता पारिटी के कैंड के खिलाब एक एक कैंडिडेट खड़ा करेंगे विपक्ष का, वो जो दावे थे वो तो हवा हवाई हो चुके हैं, अब तो टुकडो टुकडो में कहीं कहीं जो इनके अपने पारिवारिक जो इनकी विरासत है या इनके जो गड़ रहे हैं, उसको बचाने की कवायद भर दिखाई दे रही है, कॉंग्रेस ने अगर समाजवादी पार्टी से गड़बंदन किया है उत्तर प्रदेश में, तो कुल मिलाकर के अमेठी और राइबरेली लड़ाई दिखाई दे रही है, इसके अलावा कोई उनको बहुत ज़्यादा उम्मीद हैं या वो ये सोच करक सत्रा सीटों पर लड़ेंगे, कि इन में से दस बारा सीटे हम जीत लेंगे, ऐसा नहीं दिखाई दे रहा है, अरविंद केजरीवाल जो कभी अपने बच्चों की कसम खाया करते थे, ना भारती जनता पारिटी से कभी सहयोग लेंगे, ना देंगे, ना कॉंग्रेस से कभी सहयोग लेंगे, ना देंगे, अब वो कॉंग्रेस के सामने गुठने टेक्टे वो दिखाई दे रहे हैं, जिस दिल्ली में वो कह रहे थे कि बस एक सीट की ओकात है कॉंग्रेस की, वहाँ अब वो कॉंग्रेस को तीन सीटे देने को तयार हो गए, इसी तरीके से हरियाना की दसमें से नो सीटों पर कॉंग्रेस लड़ेगी, चंडीगर की सीट भी अरविंद केजरिवाल ने कॉंग्रेस को दे दी, गोवा की भी दोनों सीटे कॉंग्रेस को दे दी, गुजरात की बस भडूच और भावनगर की दो सीटें और बाकी 24 सीटों पर कॉंग्रेस ही जाने की लड़ाई का एक जजबा लेकर के 26 या 28 दल इकठा हुए थे और चार शेहरों में आपने यात्राएं कर डाली थी पटना, बैंगलोरू, मुंबई, दिल्ली, अब जबके लोकसवाचनाव की गोशना बिलकुल सिर पर है, तो आप खड़े कहां हैं, और आप अपनी न होती वरिष्ट पत्रकार और यूट्यूब पर एक चैनल पर वो आजकल शाम 6 बजे आते हैं, स्तीधी लकीर उसका नाम है, धीरेंदर पुंडीर हमारे साथ जुड़ रहे हैं, तो धीरेंद जी को जोड़ करके इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं, धीरेंद जी बहुत बागत है, नमस्कार, तो ये बताईए साथ, ये जो 400 सीटों पर भारतिय जनता पारिटी के खिलाब एक एक कैंडिडेट खड़ा करने की बात थी, वो तो हवा हो गई? देखिए, ऐसी कोई बात सिर्फ अख़बारों के लिए, मीडिया के लिए और अपने लोगों के मनोबल को बनाने के अलावा बाकी कहीं नहीं थी, ऐसी चीज आपको दिखती है क्योंकि कई बार जब हम लोग ये बात करते हैं कि क्या ममता बेनर जी इतनी उदार हो कि वो 5-10 सिटे दे दें, इतने जादा उनके अंदर हो जाएगा, यह आपको लगता है कि वो उदारता पूरवक तरीके से यहां जीत की स्तिती में हो, अखिलेश और तब सिटे दें इतनी, चुकि 2017 के बात चुनाओं के बात तो यही कहा गया था कि हमने उनको उनकी S.S. से जादा सिट दे दी थी और वो समझ नहीं पाये थे, आपको लगता है कि कॉंग्रेस हरियाना में उनको 5 सिट दे देगी, यह दरसल शुरू से एक प्रक्टिकल राजनीती का जो एक तरीका होता है, उसके अगींस खड़े थे, यह लोग अपने अपने गड़, अपनी अपन आने की आखरी लड़ाई लड़ रहे हैं, चूकि जाती आधार पर बनी हुई पार्टियां कभी भी इस तरह का कोई करम नहीं उठाती है, जिससे कि उनके उस बेस में कमी आ सके, आप देखते होंगे कि कितना हाड बारगेनर मुलायम सिंग रहे, हाड बारगेनर देवीलाल फिर आगे उंपरकास चोटाला या वो, यह तमाम जातीयों के आधार पर बनी हुई राजनीती है, चाया वो लालू यादा हो या इसके अलावा उनके पास कोई दूसरा वीजन नहीं होता है, क्योंकि जो शुरुवाती दौर था उत्तरप्रदेश की राजनीती में, तो ज खिसानों की जो राज़ी थी, खास तोर से उन्होंने ये भी नहीं, उसमें उन्होंने ये भी नहीं किया था, क्योंकि आप अगर अजगर में देखें, तो उसमें राजपूद भी शामिल था, उसमें हो था जो अपरकास्ट है, यानि उन्होंने अपनी एक लड़ाई को व हमेशा दिखना चाहिए कि दो चीजों में अंतर हमेशा होता है, कि जातिया आधार पर बनी हुई पार्टी क्या होती है, और किस तरह से कोई एजेंडा कॉमन ड्रिवन प्रोग्राम पर होती है, लेकिन इस सब में एक सबसे अलग बदलाव आपको दिखाई देगा, वो है क किजरिवाल, किजरिवाल जो अपने आपको एक ऐसी जिसको मुझे लगता है कि शायद वो अकेले राजनेता होंगे, जिनोंने ये कसम खाई है, कि उन्होंने शुरुआती पांच सालों में जो कहा है, उसके खिलाव करके दिखाना है, जो भी उन्होंने कहा है, मुझे लग मंदिर में पहुँचेंगे, बच्चों की कसम खाली, लेकिन मैं कॉंग्रेस के साथ नहीं करूँगा, उस कॉंग्रेस के साथ हुआ, उसके बाद जिन लोगों को जी भर के गालियां दी, उन सब के साथ पोस्टर पे खड़े हुए, सवाल ये नहीं कि आपकी राजनेती क्य कोशिश करते हैं, और मैं यह से 10-15 साल पहले कि जब मैं इन्वेस्टिगेशन का रिपोर्टर हुआ करता था और हर रोज घोटा ले और तमाम चीज़ें दिखाते थे हम लोग, लेकिन जनता फिर जिता देती थी, तो उसके बाद फिर इस इस कॉंप्लेक्स को देखने की ज आधार क्या है, आप उत्तरप्रदेश में उन सिटों का बटवारा देख रहे हैं, जो समाजवादी पार्टी ने दी हैं, यह वो सिटे हैं, जिनमें से 12 पर जमाना जब है कॉंग्रेस की, यानि उसके पास कोई जीत का आधार तो बहुत बड़ी बात होती है, उनके पास को 12 सिटों में 120,000 वोट तक पहुँचेगी, यह संकट होगा, वो उन सिटों पे लड़ क्यों रही है, और आप देखिए कि जिस तरह से चोथे नंबर पे रहने वाले सलमान कुरसीद, वो एक नाराज हो गए हैं, कि साथ मेरा फरूखाबाद की जनता का रिष्टा तूट रह है, वो ऐसा रिष्टा है जो उनको चोथे नंबर में ले जाता है, ऐसा रिष्टा है जो उनको जमान पे जप्त करा देता है, लेकिन चुकि राजनेताओं का एक शगल भी होता है, चुनाओ लड़ना, वो गे कहते हैं कि हमने पांस साल पैयारी की हो, जिस एक्जाम की और ह मैं एक्जाम में ना बैठें, तो ये तो वह वाली बात होगी, क्योंकि मैं एक सज्जन से बात कर रहा तो तो मैंने का यार आप लड़ क्यों हैं, आपकी तो जीत क्या क्या आप वो भी नहीं बचा पाएंगे जवान, तो उसने कहा कि यही सीधा और का कि एक्जाम भी ना हैं, आपके पास कुछ नहीं है, और आप सिर्फ एक मत्वे हैं, कि जब जनता तंग आ जाएगी, जब जनता इस चेहरों से ऊब जाएगी, या बीजेपी से ऊबेगी, तो वो हार के कहां जाएगी, क्योंकि हम तो लड़ी रहे हैं, चुनाओ, भई आप कहीं भी नहीं तो वोट तो किसी को देगा, नोटा तो उत्तर प्रदेश उत्तर, आपने देखा हो उत्तर प्रदेश, बीयार, इन सब में नोटा उटा से कोई बहुत लेना देना जनता का होता नहीं, वो सीधे तो वोट देने आती नहीं है, या वोट देती है, तो वो सीधा अपनी जीत तो इनको सिर्फ ये लग रहा है कि ये जनता की मजबूरी हो जाएगी कि सरकार से जब वो नाराज हो जाएगी तो हम को देखी ये उसके लिए प्रयास कर रहे है उसलिए मैदान में डटे वे ताकि हम देखे वरना दिल्ली में जो तीन सीटे आप ले लो या चार सीटे उनको देखे उसे क्या फर्क पड़ना है आपको लगता है कि आज की डेट में कोई फर्क पढ़ रहा है लिल्ली में कि ये तीन सीटे की बजाए अगर हम यह मान लेते हैं कि अगर चार सीटे को मिल जाती तो आपको लगता है हार का अंतर को अलग हो जाएगा अलका लामा को तीन कुछ कितने वोट मिले तो किस चीज की राजनेती कर रहे हैं तो इसी तरह से हम जब उधर जाते हैं जिन 400 सिटों की बात करते हैं तो ममता बेनर जी अपने इलाके में अपने लोगों के साथ वो मुसलिम वोटर्स के साथ जिस तरह उनके साथ अटेच्मेंट है वो उस वोट को वापस क्यों को करना चाहेगी जो उन्होंने छीना है वहां कोई वोट बेंक बस BJP का नहीं लिया है बीज़ेपी नहीं लिया है अपने पास तो इस लिए मंत вмाट गोट में रख के उसमें रख है या तमाम जगों की लड़ाई है कॉंग्रेस पार्टी ब्रहमिन्स अल्पसंख्या और दलित वोटर्स के बेस पर उस चुनाओं को लड़ा करती थी जिस समय हम लोग सेविंटीज के बाद की इंद्रा गांदी या तमाम पार्टी के नेताओं को देखते हैं तो क्या वो वा कि मैं जन्संग के साथ नहीं होंगा ये तो ऐसा है और तमाम है उसके बाद जन्संग भी उसली में रहा और वो भी रहे फिर बाद में पार्टी तोड़ने के लिए बहुत आसान सहिस्तेमाल किया गया कि हम लोग नहीं रह सकते हैं डुएल मेंबर्सी पर तो ये एक ऐसा ग साथ समर्थन नहीं दिख रहा है क्योंकि अग्दम दूसरे खोज उस पर खड़े हुए दिख रहे हैं क्योंकि आप जो आम जन्ता का मानस है उसके अगेंस खड़े हुए दिख रहे हैं इस वक्त तो कम से कम आप चुँकि आप यह देखिए आज जैसे योगी आधितिनात कि पेपर लीक हुआ है यह बात बिल्कुल साफ तौर पर क्योंकि यह भी है और तो उन्होंने तुरंट एक फैसला लिया कि कैंसिल करें और साथ ही साथ च्छे महिने के अंदर कराने यानि ताकि एज की दिक्कत ना होना दिक्कत हो तो यह एक मुझे लगता है कि समय दिन शील चुनाओं के लिए आज तमाम समाजवादी पार्टी के विदायक बुला लिए गए लगनाओं में उनको एक जगे रखने की बात है फिर वो दूसरी पार्टी तो हम लोग सिर्फ एक ऐसी चुनाओं को देख रहे हैं जहां विपक्षी पार्टिया इस बात के लिए तैयार हो रही है कि उनको हराना नहीं है उनको उनको किन-किन सीटों पर हारना है यह तैकन है अच्छा उत्तर प्रदेश की अस्ती पश्चिम बंगाल की 42 इन दोनों ही राज्यों में 2019 में तिरकोणी मुकाबला हुआ था उस समय महामता बेनर जी इंडिपेंडनेंटी लड़ रही थी और भारती जंता पारिटी भी और जो आपके कॉंग्रेस वामपन्ती वगरा मिल करके लड़ रहे थे तो तिरकोणी है मुकाबला हुआ नतीजा सब के सामने है इस बार भी तिरकोणी ही मुकाबला हो रहा है चार बैटकों का कोई फरक पड़ता हुआ दिखाई नहीं द है तो फिर तिरकोणी है मुकाबला यहां होने वाला है तो इस पूरी कवायद का परक्या पड़ा देखिए उत्तरप्रदेश को अगर हम गौर करें पिछली बार के चुनाओं को बहुत उसको देखते हैं अगर हम लोग सोशल फैब्रिक के आधार पर देखें तो बसपा ए कैसा अलाई थी जिसके पास अपना एक वोट बेंक आज की देट में भी है अगर वह केले भी लड़ती है आपने देखा होगा कि 13 से 14 परसंट उसके पास अपना वोट बेंक है उसको अभी वो चिज गया है लेकिन 13-14 परसंट वोट बेंक अभी जुड़ा हुआ है लेकिन Con तो इसलिए उस त्रिकोणिये का नुकसान ज़्यादा है क्योंकि बसपा अपनी वोट को लेके रहेगी अपनी वोटों को वो हो सकता है कि कुछ नीचे जाए कुछ उपर आ जाए ये भी हो सकता है क्योंकि इस बार वो टेक्टिकल फिर दुबारा से जो एक आपने देखा उसमें मुझे लगता है वो इनके लिए जरूर परिशानिया खड़ी कर देंगी इसलिए ये तीसरा गठक आपको यूपी में तो जरूर दिखेगा क्योंकि पिछली बार कॉंग्रेस अलग लड़ी थी एक चोपीजी पार्टी के साथ हो थी लेकिन कॉंग्रेस के पास वो कर चुके थे पिछली बार लेकिन उसके बावजूद वो बीजेपी को 62 सीटों लेने से रोक नहीं पाये थे 49 सम्तिंग तक बीजेपी का वोटर था यह लगवग 50% वोट था और अगर बीजेपी उसमें 1-2% बढ़ा लेती तो आप चाहे कितने भी वोट लेया आप तो लड़ा गया तब लड़ा गया जब तीनों पार्टिया थी आरेलडी के बहुत सारे बयान ऐस तरह के होते हैं जैसे वो बहुत बड़ी ताकत है या वो अख़बारों में आपको जरूर दिखेगा लेकिन वो कभी ताकत नहीं है मुजफर नगर में कभी किसी सीट पर वो ध पक्ष की बात करते हैं तो वो दोनों पिछली बार एक थे आरेलडी इस बार वहां से तो आरेलडी का वोट में से साथ में जाएगा जो भी वोट है उनका वो जरूर है इतना वोट जरूर होता है कि वो जीत के अंतर को बढ़ा देगा आप अमरोहा में इस बार चेंज ही नहीं और उत्रे वोट के जाने के बाद मुझे नहीं लगता कि जो योगी आदितनात हैं उनके काम पे जनता जो है कोई नाराजगी हो या कुछ हो लगातार जिस तरह से लॉर्ण ओर्डर का सवाल है उस पर वो टीक है बाकी विपक्षी तो अपनी कहानिया सुनाते ही है ल लेकिन बंगाल का उलट मामल है बंगाल में उस तीसरे गठवन्दन का इसलिए भी कोई मतलब नहीं है क्योंकि पिछली बार अगर आप में देखा हुआ कि विधान सवा में पूरा का पूरा जो मुस्लिम वोटर्स है यहां तक की मुर्शिदाबाद, मालदा और यह सब जह या उसके पास उस लड़ाई में कोई पाइदा नहीं है वो एक फुरफुरा शरीफ के उसको देखा था पिछली बार की मुस्लिम वोट वो भी साप हो गए क्योंकि देखिए किसी भी मुस्लिम लीडर से बड़ी ताकत मनता बनर जी है क्योंकि मुस्लिम को मालूम है कि उनक जिन सीटों पे हम अपना उमिदवार जिता सकते हैं यानि मुस्लिम उमिदवार जिता सकते हैं वहां हम अपने को देंगे जहां हम अपने को नहीं जिता सकते हैं वहां हम सेकुलर पार्टी को देंगे तो वो क्लियर जवाब था तो मुझे लगता है उस बहुत जादा दिम जो वहां होने वाले अत्याचारों पे चाहे वो महिलाओं पे हो चाहे वो दलीतों पे हो चाहे वो गरीब लोगों के हो स्टी उन पर लगातार होने वाले अत्याचारों में वो जो भी पार्टी सत्ता में आती उसके साथ खड़ा होकर वो पूरा करता है और उसका फाइदा ल बेहतर भी बात है और शिव सेना ने 23 परतिशत वोट शेर के साथ 18 सीटे जीती थी यानि इन दोनों ने ही 41 सीटे जीत ली थी और बाकी NCP को चार मिली थी एक कॉंग्रेस को मिली थी एक असदुदीन ओवेसी की पारिटी को मिली थी एक इंडिपेंडन्ट जो आपकी अमरावती से जीत करके लेकिन NCP टूट चुकी है सीव सेना टूट चुकी है बलके दोनों पारिटियों के मालिक अब और हैं शरत पवार और उधव ठाकरे के बजाए तो क्या सिच्वेशन इस समय आप महराष्ट की देख रहे हैं महराष्ट में तो इस बार अगर हम कहें तो कई कोण ये मुकाब होता है दिखाई देरा क्यों कि वहां सीटों को लेकर के अभी तक जो बची खुची पार्टियां है शरत पवार की उधव ठाकरे की और कॉंग्रेस वो सिर्फ उटावल कर रही है सीटे बट नहीं रही है अशोक चौहान कॉंग्रेस छोड़ गए मिलिंदेवडा कॉंग्र रोटी है एक ही रोटी है और उसमें जो है कोई दो लोगों को मिलके घाना है लेकिन उसी में अगर चार लोग आ जाएंगे तो कुछ भी हो या वो चार दो लोग चार हिस्सें की बात करने लगेंगिगे तो एक-एक हिस्सा कम होता चला जाएगा वो आधे मैंसे और आदा ह अगर हम NCP की बात करें पूरे मारास्टा में तो NCP भले इमोशनल अपील के नाम पर आज भी जो अंग्रे जी दाखबार है या जो शरद पमार गुष देश का चानक के लिखते रहे अगोशित राजनेतिक चानक के जो थे जो कभी भी अपने राज्ये के बार कोई ताकक नही था पिछले लोकसभा चनाओ में वो 15.7 परसेंट था और कॉंग्रेस का 16.4 था और कॉंग्रेस तो भले ही साबूत है लेकिन NCP का जो 15.7 परतिशत था इसमें बटवारा होने वाला है और जो शिव सेना का 23.5 परतिशत वोट था उसमें भी बटवारा होने वाला है वही मैं आपको दर्शो हुए बता रहा था कि अगर आप गौर करते हैं कि भले ही जरांगे को आगे करके या जो एक पिछले मराठा वोट को एक जुट करने की बात है तो आप देखेंगे उपर जरूर है कि लेकिन वो मराठा वोट कितने हिस्सों में बढ़ता है कॉंगरेस महां बहुत ताकतवर रही कभी भी मराठा सरदार मराठा वोटों के मसिया या मराठा वोटों के जादूगर शरद पमार कभी भी कुछ इलाकों को छोड़ दीजे उनके निश्चित बटेवे सतारा सांगली इधर की तरफ के इलाकों को छोड़ दीजे तो उसके और दूसरे इससे में चुकि सीव सैना अगर हम मराठा बेस छोड़ते हैं जो उसका जिसके साथ अभी भी आपको उद्दा उठा करें को जो साथ देता हुआ देखता है जो उसी कब ये अपने सलेक्टिर्ड मराठा तो उसमें आप गौर करेंगे कि वो जो वोटर्स है उसमे जो बाकी हिंदू के नाम के वोट देता था चुकि बीजेपी के साथ होने पर जो गैर मराठा वोटर्स था वो सीव सैना को भरपूर मिलता था उसमें कोई ये नहीं था कि वो सिर्फ उसका वोटर है क्योंकि मुंबई में सीव सैना जो हिंदी भाशी लोग हैं उन पे हमले कर रहें उन पर मारना उनको पीटना उनके साथ बत्तमीजी करना ये निरंतर उनके साथ रहा उनके उनका बहुत तिरसकार पूर्ण तरह की भाशा हमेशा होती रही है तो वो उसकी एक लिमिट रही है वो जो है उद्धव ठाकरे और बाल ठाकरे में ये अंतर था कि बाल ठ वारी जी उनका बचाव करते रहते हैं बैठके या कुछ और लेकिन वोट नहीं होगा कोई भी उनके पास और उधर एकनात सिंदे की जो सबसे बड़ी ताकत है वो यह है कि उसने हिंदुतु का मुद्दा हिंदुतु के मुद्दे को पकड़ के वो खड़ा हुआ तो जो गै विश्वस नहीं है बलकि आनंद के जो उनके वहां के दिगे के उनके बहुत करीबी जो शिश है उसकी तरह से माना जाता है तो मैं यह मानता हूँ उसमें सीधा बटवारा हो गया कॉंग्रेस का जो वोट बैंक था वो इसलिए चीज गया है और बुरी तरह चीज गया है कोई बात नी पहले मुरली देवडा फिर मिलिन देवडा तो उनका है उसमें कोई शक नी तो वो कॉंग्रेस के साथ उसमें से टूट होगी ऐसा तो है नहीं कि कॉंग्रेस सब वापस लेगी और मिलिन तो वो लोग लेके जाएंगे इसके साथ साथ असोग चोवान आखरी ताकतवर नेता है क्योंकि प्रतुराज चोवान जो है प्रतुराज चवान जो है कभी भी जनता के नेता नहीं प्रतुराज चोवान दिल्ली के नेता है जिनको इंपोज किया जाता है वो प्रदानमंतरी पीमों आफिस के मिनिस्टर थे जिनको वहाँ इंपोज किया जाता लेकिन असोग चवान नांदेड और उसी लाके में अपनी ताकत के नेता हैं तो मुझे लगता है कि वहाँ अगर बीजेपी अपने टिक्टों के बटवारे को सही करती है तो उसके पास वो पुरानी इस्तिती में बहुत जाधा अंतर उसके नहीं आना है क्योंकि उसके पास जो फट नवीस हैं और अच्छे लीडर अभी हैं उसके पास तो मुझे लगता है कि ये एक बहतर कॉंबिनेशन वहाँ बना है और एंडिये की पिछली बार की कमोबेश हालत वही रही अच्छा अगर हम perception की बात करें क्योंकि हाम तोर पर जब भी इतने बड़े चुनाव ह होते हैं तो perception जो है वो काम करता है इन्हों ने चार अलग-अलग शेहरों में बैठके भी की मन्थन भी किया सहियोजक भी तैह नहीं कर पाए minimum common program भी तैह नहीं कर पाए दूसरे तमाम मुद्दे अंसुल जे रह गए सबकी अपनी अपनी ego थी नेता कौन बने इसको भी तैह नहीं कर पाए हम यह मान करके चलते हैं कि जो पुराना UPA था बस वो है और उसमें आम आदमी पारिटी एक और प्लस हो गई है बाकी तो इन में से कई निकल भी गए फारुख अब्दुल्ला का बयान हमने देखी लिया वो NDA में आने को तैयार है तो तोटफूट हो रही है और एक आद पारिटी बस प्लस हुई है UPA में बाकी इंडिय एलाइंस लगबक खतमी है वो बस नाम भर के लिए है उसका नाम इस्तमाल कर रहे हैं और कुछ नहीं है तो ऐसे में परसेप्शन की लड़ाई कौन जीतता हुआ दिखाई दे रहा है क्योंकि इधर हम देख रह है तो यहां तो लगातार एक परसेप्शन क्रियेट हो रहा है लेकिन वो किसी को शामिल कर पा रहे हूं या कुछ पलस कर पा रहे हूं ऐसा दिखाई नहीं दे रहा है तो परसेप्शन की लड़ाई कौन जीतता हुआ दिखाई दे रहा है दिए परसेप्शन वाइस तो इस की सड़कों का मैसेज समझें जिस तरह से बाहत दिख रहा था तो वो यह बताता है कि आप अपने 43 वी बार एक संसद देश का प्रदान मंतरी अपने संसद ये छेत्र में 43 वी बार जा रहा है दस बार में चुकि वो उस स्टेट का भी नहीं है वो उसका भी नहीं है और उसके तरह से आप अमेटी में देखिए राहूल गांधी हार के बाद कितनी बार गए है और प्रियंका गांधी 2022 की हार के बाद कितना गई है तो जो पर्सेप्शन की लड़ाई है वो इसलिए भी बनता है पर्सेप्शन क्योंकि आप महनत करते हुए दिखते हैं एक ऐसा मुख्य मंतरी बड़ा इंट्रेस्टिंग निर्मला मैं सीता रमन को सुना तो उन्होंने जो बात कहीं मुझे लगता है कि पत्रकारों को भी कई बार पॉलिटीशन के होमवर्क पर ध्यान देना चाहिए उन्होंने कहा कि 75 जिले हैं और वो 243 कितनी बार मतलब उससे जादा बार वो अलग अलग जिले तो एक मुख्यमंतरी इस तरह मूव करता है जानता है चुकि आप भले ही कुछ भी चिपाएं ब्यूरोक्रेसी हमेशा चिपाने पर यकीन रखती है और वो सबसे बड़ा गड़ा होती है किसी भी सरकार के लिए चुकि जनरली वो किसी भी यथा इस्तिती बनाए रखना की चाह कोशिश करती है वो कभी भी चेंज आने के खिलाफ सबसे जादा काम करती है और राजनेताओं को डुबहती भी वही है लेकिन आप ये देखें कि अगर आप कितना ही चिपाएंगे लेकिन अगर मुख्यमंतरी लगातार जा रहे हैं तो पकड़ कि बीजेपी काम करती हुए दिख रही है अपने फिल्ड में साथी साथ एंडिये जो है उन लोगों को जोड़ रहा है अलाकि देखें इसमें से कुछ चीज़ें ये भी है और ये पर्शेप्शन है इसमें कोई शक नी कि बीजेपी के पास एक वो लॉंडरी है जिसमें जो आगये नितीश कुमार तो अचानक नितीश कुमार कमनेट हो गए और अचानक उनमें सब काटे हुगाए जब तक वो वहाँ बैठे थे तब तक नितीश कुमार बहुत बड़ा काम कर रहे थे तो वो तो एक पलिटिकल है हम लोग इस बात को जानते हैंगि इसका उनके तो उसको लड़ेगी मनलब जिस भी तरह से अपना देखेगी कि ये बिना अकालियों के पिछली बार जिस तरह से लड़ाई हुई तो मुझे लगता है कि उसमें देखेंगी बाकी तो पर्शेक्शन वाइस तो ये आगे हैं ही क्योंकि उनके पास पर्शेक्शन है ही नहीं अ पॉलिटिकल मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं वो मुझे नहीं लगता कि उससे कोई पर्शेक्शन होता है जो बीच में यात्रा फिर बंद हो जाएगी 26 से फिर बंद हो जाएगी वह बाहर चले जाएंगे विदेश केंब्रिज में उनको बाचन देना है तो आपको जो 24 गंटे राजनीती करने वाले लोग हैं उनके सामने इस तरह का रोच नहीं चलता है बीरें जी बहुत-बहुत धन्यवाद आप जुड़े और बहुत महत्वपोन मुद्व पर आज आपने चर्चा किये थैंक यू सो मच नाश्यार्ट